Hello viewers, I Dr. SBK Lal welcome you all in my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। अभी हम आपके लिए लेकर के आए हैं एक केस स्टडी Auram मेटेलिकम के बारे में। बहुत ही विलक्षण मेडिसिन है Auram मेटेलिकम। Auram मेटेलिकम जैसा कि हम जानते हैं कि ये मतलब सोना को लैटिन भाषा में Auram मेटेलिकम कहते हैं, तो सोने से बनी हुई ये दवा है। और जब इसको पोटेंशियाइज किया जाता है तो इसके विलक्षण प्रभाव को हम अनुभव कर सकते हैं। और ये अभी जो हम आपके लिए लेकर के आए हैं Auram मेटेलिकम, तो इसमें हम देखेंगे कैसे एक क्रिटिकल केस में Auram मेटेलिकम ने और Auram मेटेलिकम ने एक आदमी की जान बचाई। ऐसा हुआ कि मतलब एक ठो पदाधिकारी थे बैंक में, तो उनके यहाँ संजोग से बैंक रॉबरी हो गया। उसके बाद से माने पुलिस पूछताछ और दिमाग में स्ट्रेस ये सब लेकर के उनका बीपी बहुत बढ़ गया। बहुत बीपी बढ़ गया तो मैंने कुछ उनको दवाई वगैरह सब दी कि इसको खाइए, तो उनका मामूली सुधार हुआ। जैसे मतलब बीपी बहुत बढ़ा हुआ था तो लैकेसिस 200 देने के बाद सो कम तो हुआ, लेकिन फिर सूटअप हो गया। उसके बाद मैंने बेलाडोना और काली फॉस जैसे कई दवाएं दी, सबसे कुछ आराम होता था लेकिन उतना आराम नहीं। रेंज लगभग रहता था 170 बटा नीचे में, कभी 110 तो कभी मतलब 100, 102, इस रेंज में उनका बीपी रहता था। उनके जो बैंकर मित्र लोग थे उन्होंने कहा कि क्या तुम होम्योपैथी के चक्कर में पड़े हुए हो, आओ तुमको हम ले जाते हैं हार्ट स्पेशलिस्ट के यहाँ, और मतलब जो वहाँ से तुम्हारा बीपी एकदम घट जाएगा। तो गए तो उनको जो है दवाई सब दिया बीपी का, बीपी तो घट गया लेकिन घबराहट, बेचैनी ये सब बढ़ गई, मेंटल सिम्टम्स ये सब बढ़ गया। तो उन्होंने कहा कि सर ये ऐसी ऐसा ऐसी ऐसी बात है, सो इतना दवाई से तो बीपी घट गया, जो 170 180 हो जाता था सो अब बीपी आ गया एक सौ चौवा एक सौ चौवालीस पर, और नीचे में भी जो है चौरासी छियासी हो गया है, लेकिन मतलब इससे मेरी जो घबराहट है वो बढ़ गई। तो मैंने उनको 3-4 मेडिसिन दिया कि आप इन मेडिसिन को पढ़िए, इसमें से जो लक्षण आपको सबसे मिलता जुलता हो उस लक्षण को, उस दवाई को हमको बताइए।
तो बोरिक मटेरिया मेडिका था, मैंने उनको दिया पढ़ने के लिए और उसमें से उन्होंने दवाई सेलेक्ट किया Auram मेटेलिकम 200 पावर में। तो Auram मेटेलिकम 200 पावर में मैंने उनको पाँच पाँच मिनट के अंतर से दो खुराक दी। और जैसा कि Auram मेटेलिकम डीप एक्टिंग दवा में से है, ये ऐसी दवा नहीं है कि जिसको बार बार रिपीट किया जा सके। तो दो खुराक Auram मेटेलिकम देने के बाद मैंने उनको एक सप्ताह प्रतीक्षा करने के लिए कहा, क्योंकि मतलब एग्रीवेशन का भी डर था और वो अंग्रेजी दवाई शुरू कर दिए थे। इससे पहले भी हम दवाई दे चुके थे उनको। तो मैंने कहा कि जो इसके लक्षण डीप एक्टिंग दवाई है, बहुत अच्छा असर दिखाने वाली दवा है ये। तो उनको कहा कि आप धैर्य रखिए, एक सप्ताह के बाद रिपोर्ट किए कीजिए। तो एक सप्ताह के बाद वो रिपोर्ट किए और रिपोर्ट इतना अच्छा था जो मैं तो एकदम भावुक हो गया कि देखिए कितना क्या ये दवाई है, कैसे मतलब इतना बढ़िया ये रिस्पॉन्स किया। तो उन्होंने कहा कि अब न उनका जो सुसाइडल टेंडेंसी हो गई थी, न सुसाइडल टेंडेंसी है, बीपी घट गया, बीपी उनका जो है सो मतलब अब कोई भी दवा भी नहीं ले रहे थे। हाँ, बीपी उनका 120 से 130 रहता था सिस्टोलिक और डायसिस्टोलिक वही चौरासी से 90 के बीच में। हाँ, मन भी थोड़ा ये हुआ, तनाव भी कम हुआ। आ सबसे रिमार्केबल चीज़ हुई जो इस, जिसके बारे में उन्होंने मेरे साथ शेयर नहीं किया था, वो था उनका 20 साल से उनका फिस्चुला चल रहा था, तो फिस्चुला भी ख़त्म हो गया। तो आप देख सकते हैं कि मिरेकिल ऑफ सिंगल डोज होता है होम्योपैथी में। कई बार अगर सही ढंग से डायग्नोसिस हो जाए तो उसमें मिरेकिल ऑफ सिंगल डोज होता है। तो Auram मेटेलिकम के माध्यम से मैंने बताया कि कुछ दवाई को बराबर रिपीट करने की आवश्यकता नहीं होती है। और जो खास करके मेटल ग्रुप की दवा हो, जैसे मतलब Aurum metallicum, Stannum metallicum, Argentum metallicum, Platinum metallicum, तो इस ये जो दवा सब है इसको बार बार रिपीट नहीं करना चाहिए। महत्वपूर्ण है कि आप उसका सिम्टम्स पूरा पूरा मिलाने का कोशिश कीजिए, तो फिर वो चमत्कार हो जाएगा। इसी पर किताब भी है, miracle of single dose, doctor Wadia के द्वारा विरचित किताब है। तो और भी जो महान महान होम्योपैथी सब हुए हैं, होम्योपैथ सब हुए हैं, तो कई बार उन्होंने एक खुराक से कमाल दिखाया है। तो इस तरह के केस स्टडी को भी हम आपके साथ लेकर के आएंगे, जिसमें हम बताएंगे कि कैसे कई बार एक खुराक दवा से इतना चमत्कार होता है। और कई बार हम देखते हैं कि इतना इतनी सारी दवा दे देते हैं पेशेंट को, जितना फ़ायदा होना चाहिए वो नहीं हो पाता है।
तो हर एक केस को एक जैसा नहीं लेना चाहिए, हर एक केस को होम्योपैथ में इंडिविजुअली लेना चाहिए। एक में कभी कभी ज़रूरत होने पर हम चार भी दवाई देते हैं तो कभी कभी हमको देखना चाहिए कि हम एक दवाई से केस को ठीक करें। तो बहुत बहुत धन्यवाद।